जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इधर मैं कम्युनिटी में कुछ इजी इजी क्वेश्चन डालता हूं ताकि बच्चों का बेसिक मजबूत हो जाए। जब मैं एक क्वेश्चन डाला और कमेंट पढ़ रहा था तो कमेंट में लिखा हुआ था कि ऑप्शन ए वाले को भगवान आत्मा की शांति दे। हम बोले क्या हो गया भाई, जब कमेंट पढ़े और फिर से कम्युनिटी में जाके देखे तो मेरा तो आग फटा का फटा रह गया। अभी तक मूवी में देखा था उठा ले रे देवा उठा ले, हमारे दिमाग में तो यही आ गया, उठा ले रे देवा उठा ले। तो मेरे शेर बहादुरों, जब मैंने कम्युनिटी में देखा तो पता चला कि बेकार में बच्चे भीड़ से डरते रहते हैं। यहां पे देखिए कैसे सिलेक्शन की उम्मीद कर सकते हैं हम लोग, इतना मतलब बेसिक क्वेश्चन को, और आसान क्वेश्चन को सबसे ज्यादा गलती किया जाता है, और आसान क्वेश्चन में गलत करने के बाद बहुत जबरदस्त पछतावा होता है जब मेरिट में छटता है। देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन है, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या, चौसठ परसेंट बच्चों ने दो मारा है। तो बोले सर क्या होगा आंसर? तीन होगा। छब्बीस परसेंट बच्चों ने सही मारा है, क्योंकि अभाज्य सिर्फ देखने से थोड़ी ना होगा, आप विषम देखे हैं, विषम भी देखना होगा ना, क्योंकि दो तो सम है। आप सभी को पता है मेरे बहादुरों कि यदि सिर्फ ये पूछा होता कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो आपका दो होता, और दो ही एक ऐसा अभाज्य संख्या है जो सम अभाज्य संख्या है, सम अभाज्य संख्या। आपसे यह भी पूछ सकता है कि कुल कितनी सम अभाज्य संख्या है, तो केवल एक ही है, दो जो सम अभाज्य संख्या है बस। और सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या यदि पूछता है, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या, तो ये तीन होगा, क्योंकि तीन है जो विषम अभाज्य संख्या है। ये सब बचपन का प्यार है, कैसे बोल रहे हैं भाई, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप सभी के लिए है, निश्चित है आप नहीं भूलिएगा, और सावधान रहिए, सावधान रहिए, जागरूक रहिए, बेसिक को भी उतना ही मजबूत रखिए, सिर्फ भीड़ में मत भागिए, लगातार प्रैक्टिस करिए, पक्का सिलेक्शन होगा, नहीं तो फिर यही हालात हो जाएगा। भीड़ में समा जाइएगा, जो दुनिया कर रहा है वही करते रहिए, तो जो दुनिया को मिलेगा वही मिलेगा, सफलता और केवल असफलता। नाइन्टी परसेंट लोग बस यही कर रहे हैं, भीड़ की ओर भाग रहे हैं, चींटी की तरह, भेड़ की तरह। खुद पे भरोसा रखिए, लगातार मेहनत करिए। हजारों क्लासेस मैंने यूट्यूब पे डाला और लगातार लाइव प्रैक्टिस करवा रहा हूं, बस करते रहिए आप, एक रूटीन बना लीजिए, निश्चित है सिलेक्शन होगा, ज्यादा भटकने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो एक लास्ट में मैं आपको क्वेश्चन लिखता हूं, इसका आंसर आप सभी बच्चों को, देखिए नौ हजार वोटिंग हुआ है, ये बड़ा सर्वे है, नौ हजार बड़ा संख्या है। तो यहाँ पे मेरे शेर बहादुरों मैं एक क्वेश्चन लिखता हूं, आपको जवाब देना है, सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या है? सारे बच्चे आंसर कमेंट करिएगा। मिलते हैं बहादुरों, लगातार लाइव क्लास सुबह छह बजे, रात में नौ बजे मिलते रहिए। ये दोनों आप में अद्भुत बदलाव लाएगा, अद्भुत कॉन्फिडेंस लाएगा। Best of luck, God bless you, जय हिंद।